Hello everyone, so from this video we are going to change the pattern of our videos. अब जो हम वीडियोस बनाएंगे वो मिक्स टॉपिक पे ना होकर एक पर्टिकुलर टॉपिक को पर्टेन करेगा, नंबर वन। नंबर टू, हमारा जो वीडियो होगा उसमें कुछ एमसीक्यूज होंगे और कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी होगा, ठीक है। तो दोनों का मिक्सअप होगा। So before starting the video, what I have done is I have written all the keywords which I could remember from this very topic. That is, आज का टॉपिक जो है वो लेबर रिलेशंस के ऊपर है या फिर आप बोल सकते हैं LABOUR LAWS के ऊपर है। तो इससे रिलेटेड मिलता जुलता जो भी टॉपिक मुझे समझ आया मैंने यहाँ पे लिखा। अगर कोई टॉपिक ऐसा आपको लगता है जो मिस आउट हो गया है तो वो आप कमेंट सेक्शन में नीचे लिख दीजिए, ताकि अगला वीडियो जब बनेगा तो उसमें मैं इसको इंक्लूड कर लूँगा। तो पहला है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, then ल्यूडाइट, ये मैं आपको बताऊंगा, फिर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, फिर विमेंस डे हम क्यों मनाते हैं, लेबर डे क्यों मनाते हैं, बुर्जुआ क्या होता है, प्रोलेटेरिएट क्या होता है, एबोलिशन ऑफ स्लेवरी कब हुआ था, इंडेंचर्ड लेबर्स क्या था, फैक्ट्रीज एक्ट इंडिया में जो पहला आया था वो कब आया था, किसके समय आया था, एटक क्या है, बीएमएस क्या है, फिक्की क्या है, सेवा क्या है। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जो है LABOUR LAWS से वो भी हम देखेंगे। हमने देख लिया है एक बार, लेकिन फिर भी रिवाइज करेंगे। एमजी नरेगा का क्या प्रोविजन है, उसमें जॉब कार्ड क्या होता है, मिनिमम वेज एक्ट कब पास हुआ था, विशाखा गाइडलाइंस क्या है, मी टू मूवमेंट कैसे स्टार्ट हुआ, sexual harassment of women at work place act जो कि 2013 में बना है उसको एक बार देखेंगे, कोड ऑन वेजेस एक्ट जो कि 2019 में आया है, the code on social security और कोड ऑन इंडस्ट्रियल रिलेशन, ये सारे कोड्स जो हैं अभी जस्ट पास हुए हैं। और चौथा कोड है कोड ऑन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी, उसको हम देखेंगे। उसके बाद मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट को अमेंड किया गया था अभी कुछ दिन पहले, उसको भी जानेंगे। उसके बाद पीएम श्रम योगी मानधन योजना क्या है उसको देखेंगे। उसके बाद गिग इकोनॉमी क्या होता है और जॉब बर्न आउट क्या होता है ये भी जानेंगे, ठीक है। आपको कोई एक्स्ट्रा टॉपिक मिलता है तो वो आप नीचे कमेंट में लिखिए। आज हम थोड़ा टॉपिक देखेंगे, उसके बाद कल हम उसको इंक्लूड कर लेंगे। नेक्स्ट जो है एक और बात इंपॉर्टेंट है, अभी बहुत सारे लड़के पैनिक हो रहे हैं और वो रैंडम मटेरियल्स कहीं से जुगाड़ करते हैं और वहाँ पे जो होती है बातें वो उनको कंफ्यूज कर देती है या पैनिक हो जाते हैं वो। मेरा जो है वो फोकस्ड मटेरियल है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप दूसरा मटेरियल नहीं पढ़िए, आप पढ़िए, लेकिन मैं यही आपको दिखाना चाहूँगा कि मैंने जब दिया था टेस्ट का तो कट ऑफ 75 था, मुझे 82 आए थे, तो you can trust me, मैं आपको झूठ नहीं बोलूंगा। Now coming to the first question, the process of industrial revolution first began in. तो कहाँ पे ये शुरू हुआ था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन? पहला बोलता है ब्रिटेन में हुआ था, दूसरा बोलता है फ्रांस में हुआ था, तीसरा बोलता है जापान में हुआ था, चौथा बोलता है यूएसए में हुआ था। तो इसका आंसर बहुत सिंपल है, सबको पता होगा, ब्रिटेन में हुआ था। लेकिन इसके अलावा कुछ जानना जरूरी है, वो जानते हैं। जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया उससे पहले प्रोडक्शन का कौन सा मेथड यूज होता था, तो उसको बोलते थे डोमेस्टिक सिस्टम या फिर putting out system. So this name is very important, putting out system, ये वहाँ फॉलो होता था। और जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया वो किस दौरान आया? सेवेंटी सिक्सटीज से एटीन फोर्टीज़ के समय आया और उसी समय जो है ब्रिटेन का यहाँ पे हमारे देश में राज स्थापित हुआ था। सी ऑप्शन देखिए, जापान जो है, जापान कैसे इंडस्ट्रियलाइज हुआ? वहाँ एक रेवोल्यूशन हुआ था, मेजी रेवोल्यूशन या मेजी रेस्टोरेशन बोलते हैं उसको, यानी कि मेजी डायनेस्टी के लोग वहाँ के किंग बने थे। तो उनके समय में बहुत सारा रिफॉर्म लाया गया था जिससे वहाँ का इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ। जैसे कि वो रिवर्स इंजीनियरिंग करते थे, जो सामान यूएसए से आता था या ब्रिटेन से आता था और उसको सीखते थे, उसका चीप मॉडल बना के, जैसे चाइना भी करता था। पहले चाइना का मोबाइल कोई खरीदता नहीं था, मजदूर वर्ग के जो लोग होते थे, लेबरर्स, वो खरीदते थे। अभी जिसको देखो ओप्पो, वीवो और वन प्लस ये सब खरीद रहा है। इनिशियली अगर आप चीटिंग भी करते हैं लेकिन बाद में आप सीख लेते हैं, वो अच्छा होता है। एटी फिफ्थ है, ये इंपॉर्टेंट है। ये बोलता है Luddites were a social group of workers during industrial revolution. So what was their aim? A बोलता है establishing dictatorship of proletariat, B बोलता है replace all human labour with machines, C बोलता है end of feudalism and industrialisation, D बोलता है डिस्ट्रक्शन ऑफ मशीन्स। तो इसका आंसर होगा डी, यानी कि डिस्ट्रक्शन ऑफ मशीन। बेसिकली वो लोग ट्रेडिशनल जो लेबरर्स थे वो थे और वो आराम से अपना काम कर रहे थे, तभी जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आता है और उनका काम कम हो जाता है, क्योंकि मशीन जो था वो लेबरर्स का काम करने लगता है, तो उनको लगता है कि यही हमारा दुश्मन है, तो उसको ये डिस्ट्रॉय करने पर लग जाते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है एटी सिक्स क्वेश्चन, ये बोलता है the international women's day is celebrated on. पहला बोलता है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी, दूसरा बोलता है eighth of March, thirteenth of April and first of May. तो इसको समझेंगे और ये क्यों होता है ये भी समझेंगे। आप सबको पता होगा एट्थ ऑफ मार्च इसका आंसर होगा। थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को आप याद कर लीजिए, जलियांवाला बाग हुआ था। फर्स्ट ऑफ मई को आपको पता है क्या होता है, लेबर डे होता है। और ट्वेंटी एथ फरवरी को यूएसए में सोशलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के विमेन ने मार्च निकाला था। तो कई लोग मानते हैं कि उसी को याद करते हुए विमेंस डे मनाया जाता है। लेकिन एक और है, on March 8, 1917 women textile workers began a demonstration covering the whole city of Petrograd. तो पेट्रोग्राड कहाँ था? यूएसएसआर में था, मतलब पहले के रसिया में था। तो this mark the beginning of February revolution which alongside the October Revolution made up the Russian Revolution. तो रशियन रेवोल्यूशन जो हुआ मतलब 1917 में, पहले हुआ फरवरी रेवोल्यूशन, बाद में हुआ अक्टूबर रेवोल्यूशन। तो बाद में जब अक्टूबर रेवोल्यूशन हो गया और वहाँ व्लादिमीर लेनिन की सरकार बन गई, तब इस डे को जो है घोषित किया गया एक पब्लिक हॉलीडे, और तब से ये मनाया जा रहा है। 8 मार्च 1917 को ये हुआ था, तो ये पता होना चाहिए हिस्ट्री। उसके बाद है When is the International Labour Day celebrated? तो ये आप सबको पता होगा फर्स्ट ऑफ मे होगा। तो एक लेबर यूनियन था, सोशलिस्ट वो लोग भी थे, जो यूएसए में था 1886 में उन्होंने शिकागो में एक मार्च निकाला था। किस लिए? कि जो वर्किंग आवर्स है उसको एट आवर्स पे कन्फाइन करने के लिए। उनका कहना था कि जो दिन है उसको तीन भाग में डिवाइड करना चाहिए, आठ घंटा सोने के लिए होना चाहिए, आठ घंटा लेबर के लिए होना चाहिए और आठ घंटा रिक्रिएशन के लिए होना चाहिए। तो वही शिकागो प्रोटेस्ट के बाद ये डे जो है मनाने जाने लगा, ठीक है, फर्स्ट ऑफ मे। और आठ मार्च को आपको पता है वुमेन्स डे होता है, फिफ्थ ऑफ जून को एनवायरनमेंट डे होता है। जबकि यहाँ पे आठ ना करके अगर बीस मार्च कर देते हैं, ट्वेंटी मार्च कर देते हैं, तो ट्वेंटी मार्च को स्पैरो डे मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, स्पैरो डे। अब आते हैं नेक्स्ट पे। If the question comes about class struggle, मान लीजिए आ जाता है कि थ्योरी ऑफ डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म किसने दिया है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कार्ल मार्क्स का थ्योरी है डायलेक्टिक मटेरियलिज्म का, उसने हिस्ट्री को समझाया था इस थ्योरी से। उसके बाद है बुर्जुआ क्लास क्या होता है। जो क्लास होता है उसमें एक क्लास होता है बुर्जुआ। बुर्जुआ मतलब होता है सोशल मिडिल क्लास या एस्पिरेशनल मिडिल क्लास। उसके बाद होता है प्रोलेटेरिएट क्या होते हैं, यानी कि working class people, specially those who do not own any property. और एक कोटेशन है जो कि फेमस है उनका, वो है workers of the world unite, you have nothing to lose but your chain. तो ये पूरा है। तो ये कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में बोला गया था, किसके द्वारा बोला गया था? Karl Marx and Friedrich Engels द्वारा। उन्हीं लोगों ने ये किताब लिखी है। तो ये सारा तीन चार बात पता चल गया, theory of dialectic, then bourgeois, then proletariat और ये कोटेशन। अब आते हैं एटी एट्थ क्वेश्चन पे। ये पूछता है slavery was banned in India through Indian Slavery Act in the year, तो इसका आंसर होगा 1843। जबकि 1858 में क्या हुआ था, ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल खत्म हुआ था। और 1881 में भी एक इंपॉर्टेंट चीज हुआ था, फर्स्ट फैक्ट्रीज एक्ट आया था। किसके समय? लॉर्ड रिपन के समय। ये इंपॉर्टेंट है। और 1853 में क्या हुआ था, पहला रेलवे लाइन शुरू हुआ था मुंबई टू थाने। अब आते हैं इंडेंचर्ड लेबर्स पे, यानी कि स्लेवरी जब एंड हो गया, slavery ended in British Empire in 1833 to 43, यानी 33 में पहले कहीं हुआ और 43 में फाइनली हो गया। तो उसी समय during the during the same time the system of indentured labour started. तो ये सिस्टम क्या था, ये एक तरह का बॉन्डेज लेबर था। It was a form of debt labour और डेट बॉन्डेज। इसमें क्या था कि आप अगर लोन लेते हो, सपोज दस लाख लोन लिया मैंने और मैं दस लाख का लोन नहीं चुका पा रहा हूँ, तो फिर क्या होगा, बैंक बोलेगा तुम मेरे यहाँ काम करो। तो उस टाइप का ये लेबर था। इसमें क्या होता था कि Indians were transported to various colonies of European powers to provide labour for the plantation etcetera. जैसे रेलवे लाइन्स है तो उसको बिछाना है, उसमें लगेगा लेबर, तो जहाँ भी लेबर लगेगा यूज होता था। ऐसा कहा भी जाता है कि America was built by the black people. जो ब्लैक पीपल थे, ब्लैक स्लेव्स थे, उनसे अमेरिका बिल्ट हुआ है। वैसे ही बहुत सारी कंट्रीज जो हैं वो हमारे इंडेंचर्ड लेबर से भी बिल्ट हुई हैं। उसके बाद है it started from the end of slavery in 1833 in some part of India and continued until 1920। This resulted in the development of large Indian diaspora, जो कि मालदीव्स में मिलते हैं या फिर सूरीनाम जैसे हो गया, फिजी हो गया, वहाँ पे कैरेबियंस हो गए, वहाँ पे इंडियंस मिलेंगे आपको। आप अगर वेस्ट इंडीज़ का टीम देखिएगा वहाँ पे कई सारे क्रिकेटर्स जो हैं, जैसे राम नरेश सरवन है या इंडियन नाम के वहाँ लोग पाए जाते हैं। The first all India trade union to be established in India was, पहला बोलता है एटक, दूसरा बोलता है सी टू, तीसरा बोलता है बी एम एस और चौथा बोलता है इंटक। तो मैं जैसे बोल रहा हूँ वैसे आप नहीं बोल पाओगे क्योंकि आपको पता ही नहीं है ये इंटक सी टू होता क्या है। क्योंकि मुझे पता है एटक मतलब होता है all India trade union Congress, तो मैं एटक बोल दूंगा। बी एम एस मतलब होता है भारतीय मजदूर संघ, तो इंटक मतलब होता है Indian national trade union Congress. तो ये सारा मुझे पता है, आपको भी पता होना चाहिए। इसको आप एक बार देखिएगा याद हो जाएगा। उसके बाद इसका जो आंसर होगा वो होगा all India trade union Congress, जो कि 1920 में बना था। और इसके जो पहले प्रेसिडेंट थे वो थे लाला लाजपत राय, जबकि सी एफ एंड्रयूज जो थे वो दो साल 25 और 27 में इसके प्रेसिडेंट रह चुके हैं। तो सी एफ एंड्रयूज कौन थे? अगर आपने गांधी मूवी देखी होगी तो उसमें सी एफ एंड्रयूज उनके दोस्त होते हैं जिनका नाम चार्ली होता है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ये बोलता है which among the following is the largest trade union in India. तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय मजदूर संघ। और एटेक का फ्लो मैंने बताया था all India trade union Congress, जबकि सी टू का क्या होता है centre of Indian trade unions, और इंटक मतलब होता है Indian national trade union Congress. अब कौन किसका है ये पूछेगा तो, तो भारतीय मजदूर संघ जो है वो एक तरह का आरएसएस का है, या बोल लीजिए बीजेपी से मतलब उसकी दोस्ती है। All India trade union Congress जो है ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का है, जबकि centre of Indian trade unions जो है ये सीपीआईएम का है। मतलब बी जो है वो कन्हैया कुमार का है, सी जो है वो सीताराम येचुरी का है, जबकि इंटक जो है वो कांग्रेस का है, Indian national trade union Congress. Now coming to the next question which is 91st, the trade union act was passed in, कौन से साल में पास हुआ था? तो ये सारे जो डेट्स दिए गए हैं, मतलब साल दिए गए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है इसी में से ये मैच खाते हैं, लेकिन ये करेक्ट ऑर्डर नहीं है। तो हम देखें करेक्ट ऑर्डर क्या होगा। तो जो ट्रेड यूनियन एक्ट पास हुआ था वो कब हुआ था? 1926 में हुआ था। और 48 में क्या हुआ था? मिनिमम वेजेस एक्ट पास हुआ था, जो कि क्वेश्चन आ चुका है। 55 में इसेंशियल कमोडिटीज एक्ट पास हुआ था, जो कि क्वेश्चन इस बार शायद आ सकता है बिकॉज ऑफ this protest going on. और 1920 में एटक फॉर्म हुआ था जो मैंने पहले डिस्कस किया, All India Trade Union Congress. Now coming to 92, this is also important. Who among the following is related to the self employed women's association, यानी कि सेवा। ये अहमदाबाद में है, तो आप सबको पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट भी है। ए बोलता है अरुणा रॉय, बी बोलता है इला भट्ट, सी बोलता है मेधा पटकर एंड डी बोलता है वंदना शिवा। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा इला भट्ट। जबकि अरुणा रॉय जो है वो मजदूर किसान शक्ति संगठन से रिलेटेड हैं और ये आईएएस ऑफिसर थी पहले, ये इंपॉर्टेंट है। मेधा पटकर जो है वो एसोसिएटेड है नर्मदा बचाओ आंदोलन से और वो टिस की अलमनाई है। जबकि वंदना शिवा जो है उनका एक एनजीओ आप बोल लीजिए वो है नवधान्य। और मोनसेंटो जो है, जो कि बहुत बड़ी कंपनी है मोनसेंटो, जो कि सीड वगैरह बेचती है, तो उसके विरुद्ध ये एक्टिविज्म करते हैं। So this was all for today. बाकी के टॉपिक्स हम अगले वीडियो में देखेंगे। सो, जब आपका एग्जाम खत्म हो जाएगा और आपके पास फ्री टाइम होगा तो एक बुक है जो आप जरूर पढ़िएगा जिसका नाम है सेपियंस। ये बहुत अच्छा बुक है इसलिए बोल रहा हूँ। So this was all for today. Thank you, thanks for watching.